अस्सलाम वालेकुम my dear viewers, welcome to e learning with Syeda's channel. आज हमारा आज का टॉपिक है हमारा past perfect tense. आज हम past indefinite tense की सेकंड सब टाइप को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है past perfect tense. पिछली वीडियोस में पहल, दो पहली दो वीडियोस में हमने पहले past indefinite tense को डिस्कस किया, फिर उसकी फर्स्ट सब टाइप को डिस्कस किया पा, पास्ट कंटिन्यूस टेंस को, और आज हम इंशाअल्लाह past perfect tense को डिस्कस करेंगे जो कि second sub type of past indefinite tense की टाइप है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें और मेरी वीडियोस को एंड तक देखें और शेयर करें प्लीज़। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज का topic past perfect tense. Past perfect tense basically क्या होता है? Past perfect tense is used to talk about the action that were completed before some point in the past. Means के पास्ट मीन आपको पता है गुजरा हुआ वो ज़माना, जो टाइम गुजर चुका होता है वो पास्ट में चला जाता है। Perfect tense means के that were completed before some points in the past, जो कि कुछ पास्ट में जो काम कंप्लीट हो चुका हो वो past perfect tense कहलाता है। उसकी Urdu में पहचान क्या है कि अगर आपको sentence आता है तो आपने आइडेंटिफाई कैसे करना है, उसके कीवर्ड्स कौन से हैं जिससे आप आइडेंटिफाई करेंगे कि ये past perfect tense है और प्रेजेंट perfect tense है और फ्यूचर perfect tense है। परफेक्ट तो तीनों हैं, प्रेजेंट के भी परफेक्ट है, फ्यूचर का भी परफेक्ट है। तो उसकी आइडेंटिफिकेशन ये है कि उसके सेंटेंसेस के Urdu जो फ़िक्रे हैं, Urdu के जो sentence होता है उसके आखिर में चुका था, चुकी थी, चुके थे या चुके, चुका है भी आता है समटाइम, चुकी है, चुकी हैं भी आता है। चुका था, था से आपने जो आइडेंटिफाई करना है कि ये पास्ट की बात हो रही है। चुका मीन्स के परफेक्ट, कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, चुके थे वगैरह आता है। ये उसके Urdu की सेंटेंसेस की पहचान है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम कहते हैं वो कराची जा चुकी थी, वो कराची जा चुकी थी, चुकी थी से आपने आइडेंटिफाई किया कि ये past perfect tense का sentence है और ये एक्शन जो है पास्ट में कंप्लीट हो चुका है। वो ख़त लिखो लिख चुका था, चुका था से आपने आइडेंटिफाई किया कि ये past perfect tense का sentence है। उसके बाद नेक्स्ट आपने जब आइडेंटिफिकेशन कर दी तो सेकंड स्टेप जो होता है वो उसकी फॉर्म ऑफ वर्ब को आइडेंटिफाई करना है। जब आपने आइडेंटिफाई कर दिया उसके बाद फ़ौरन आपने माइंड में आपने क्विकली आपके माइंड में आना चाहिए कि इसमें फॉर्म ऑफ वर्ब कौन सी यूज़ होती है, तो इसमें third form of verb use होती है।
Third form of verb use होती है। और इसके हेल्पिंग थर्ड जो नंबर थर्ड जो चीज़ आपके माइंड में आनी चाहिए और सेंटेंस को बनाने के लिए चाहिए वो helping verb है। तो इसका एक ही helping verb है, वो है had। और had सिंगुलर और प्लूरल दोनों सब्जेक्ट्स के साथ यूज़ होता है। Means I, you, we, they, he, she, it सब के साथ had ही इस्तेमाल होता है। इसको सेंटेंस को बनाने का तरीक़ाकार क्या है जो मैं आपसे ये डिस्कस कर चुकी हूँ कि इसमें फ़ेल की तीसरी फॉर्म इस्तेमाल होती है और इससे पहले फ़ेल की तीसरी फॉर्म से पहले had लगाते हैं। मींस के फॉर्म ऑफ वर्ब से पहले आपका helping verb यूज़ होता है। इस इट मीन्स कि आपका जो सिंपल सेंटेंस है वो बनाते वक्त भी आपका helping verb यूज़ होगा। सिंपल सेंटेंस में भी आपका helping verb यूज़ होगा। जस्ट आपने माइंड में रखना है कि प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस और पास्ट इंडेफिनाइट टेंस के सिंपल सेंटेंस में helping verb यूज़ नहीं होता और तमाम टेंसेस के सिंपल सेंटेंस और अफर्मेटिव सेंटेंसेस में आपका helping verb यूज़ होता है। ये आपने की पॉइंट को आपने माइंड में रखना है। तो structure of the sentence, simple sentence कैसे बनता है? First of all subject, subject के बाद helping verb had इस्तेमाल होगा, फिर थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है, third form of verb plus object, simple. For example हम इसकी एग्जांपल को डिस्कस करते हैं। वो खाना खा चुके थे, वो खाना खा चुके थे, पास्ट में खा चुके थे, ज़्यादा लोग हैं थे, तो वो दे, दे यूज़ होगा। They had is helping verb, आपने helping verb had use किया। Eaten is the third form of a eat, eat, ate, eaten. Eat is the first form, ate is the second form and eaten is the third form of verb. Eaten food, they had eaten food, वो खाना खा चुके थे। अब देखें जैसे ये है सलमा सो चुकी थी, जो जो भी कोई भी एग्जांपल आपके पास आ जाए तो सलमा had स्लेप्ट, तो देखें सलमा लड़की है, had इसका आ, सलमा सब्जेक्ट को शो कर रहा है, had क्या है आपके पास आपको शो कर रहा है helping verb को स्लेप्ट, स्लीप की थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब क्या है स्लेप्ट, स्लीप, स्लेप्ट, स्लेप्ट, तो सलमा had स्लेप्ट। ये इसके सिंपल सेंटेंस बनाने का तरीका है। अब negative sentence को बनाने के लिए नेगेटिव से ही आपने माइंड में रखना है कि same structure of the sentence होगा। Negative mean not, use of not, तो इसमें हम जस्ट जो helping verb had है, had के बाद नॉट लगाते हैं। यूज़ ऑफ नॉट इस्तेमाल होता है negative sentence में, subject plus helping verb plus not plus third form of verb plus object. Similarly आप देखें कि वही एग्जांपल अगर आप देखें जैसे वो खाना नहीं खा चुके थे, अब हमने नहीं नॉट का इस्तेमाल किया, वो खाना नहीं नेगेटिव बनाया है इसको, तो they had not eaten food. Same structure of the sentence है, they had eaten food, They had not eaten food. Had helping verb के बाद जस्ट हमने एडिशन ऑफ नॉट किया है, जो कि आपके negative sentence को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरीके से जैसे सलमा सो, सलमा नहीं, सो नहीं चुकी थी, Salma had not slept. Salma had के बाद helping verb के बाद जस्ट आपने नॉट का इस्तेमाल किया है। सेम sentence है, आपने जस्ट माइंड में रखना है कि इसमें थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब आपने याद रखनी है और helping verb के बाद आपको पता है कि नॉट का इस्तेमाल होगा negative sentences में। और सिमिलरली अगर हम इसकी चलें कि interrogative sentences की बात करें तो interrogative sentences में आप क्या करते हैं, had फ़िक्रे के शुरू में had लगाते हैं, मीन्स के sentence में, sentence के स्टार्ट में helping verb आ जाता है, जो helping verb का नाम क्या है, had है, और फ़िक्रे के आखिर में सवालिया निशान लगाते हैं, मीन्स के question mark at the end of the sentence आप पुट करते हैं। तो interrogative sentence का स्ट्रक्चर क्या है, कैसे बनाते हैं हम interrogative sentences को, helping verb को स्टार्ट में लेके आएंगे, देन subject है, then third form of verb and then object. Very easy, आपने जस्ट रूल याद रखने हैं। तीन चीज़ें आपके माइंड में अगर हैं, एक इसकी Urdu में आइडेंटिफिकेशन, फॉर्म ऑफ वर्ब, और आपके पास आपको इसका helping verb पता है, तो आप इजीली कोई भी टेंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये तीन चीज की पॉइंट्स हैं जो आपने अपने माइंड में रखने हैं हर tenses के। जैसे फॉर एग्जांपल, वो क्या वो खाना खा चुके थे, अब हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं, क्या क्या वो खाना खा चुके थे, क्वेश्चन मार्क। आपने जस्ट क्या किया, helping verb had को sentence के स्टार्ट में ले गया, subject they, had they eaten, eaten is the third form of verb food, had they eaten food. इस सिमिलरली क्या सलमा सो चुकी थी, had Salma slept, क्या सलमा सो चुकी थी, had Salma slept. जस्ट आपने helping verb को स्टार्ट में लेके आए और देन उसके बाद आपने subject को लगाया, then form of verb use हुई है। तो negative interrogative sentences अगर आपके पास आते हैं, negative interrogative sentence मीन्स उसमें negative भी हो और इंटरोगेटिव भी पूछा हो, दोनों का मिक्सचर हो, तो वो कैसे बनाते हैं। ऑब्वियसली जब आपको नाम से जाहिर है कि उसमें नॉट नेगेटिव मीन आप नॉट का यूज़ भी करेंगे और इंटरोगेटिव मीन कि आप helping verb को स्टार्ट में लेके आएंगे। ये दो चीज़ें आपको इसके नेम से ही आपको sentence को पढ़ते साथ ही फ़ौरन आपके माइंड में आ जानी चाहिए कि आपने ये दोनों इन सेंटेंसेस में ये दो चेंजेस हो रही हैं। तो फिर इसके लिए फ़िक्रे के शुरू में had लगाते हैं सिमिलरली उसी तरीके से, और subject के बाद आपने क्या लगाना है, नॉट लगाते हैं, subject के बाद नॉट और फ़िक्रे के आखिर में सवालिया निशान लगाते हैं। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल आपने इसका structure of the sentence helping verb start में, then subject, then not, not represent negative, और helping verb जब स्टार्ट में आया तो वो इंटरोगेटिव को रिप्रेजेंट कर रहा है, third form of verb plus object.
जैसे कि क्या वो खाना नहीं खा चुके थे, क्या इंटरोगेटिव नहीं नेगेटिव, interrogative नेगेटिव का मिक्सचर है, वो खाना खा चुके थे। सिंपल सेंटेंस है, क्या और नहीं लगाने से ये नेगेटिव और इंटरोगेटिव में चेंज हो गया। तो इसका रूल क्या है, रूल के अकॉर्डिंगली आप इसको सॉल्व करें। Helping verb had, subject they, not, third form of verb eaten, object food. Had they not eaten food, क्या सलमा नहीं सो चुकी थी? Had Salma not slept. तो ये था आज का हमारा टॉपिक जिसका नाम था past perfect tense. I hope कि आप लोगों को past perfect tense के की पॉइंट्स समझ आए होंगे। आप बस इसके आपने तीन की पॉइंट्स को याद रखना है कि अगर आपके पास ये Urdu में सेंटेंस के आखिर में चुका था, चुकी थी, चुके थे वगैरह आता है तो it means कि ये past perfect tense का सेंटेंस है। और उसके बाद आपने उसकी फॉर्म ऑफ वर्ब को याद रखना है, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब उसमें यूज़ होती है। और उसके बाद आपने उसके helping verb had को याद रखना है। एक ही helping verb है इसका had, जो आ, तमाम सब्जेक्ट्स के साथ यूज़ होगा, वेदर वो सिंगुलर सब्जेक्ट्स हैं या प्लूरल सब्जेक्ट हैं, सबके साथ had यूज़ होगा। और सिंपल सेंटेंस में भी आपके helping verb यूज़ होता है और negative sentence में helping verb के बाद नॉट का इस्तेमाल होता है और interrogative sentence में आप helping verb को सेंटेंस के स्टार्ट में लेके आते हैं। जस्ट आपने ये की पॉइंट्स याद रखने हैं जिससे आप पेपर में अगर आपको ट्रांसलेशन करनी आती है और आपको ऑब्जेक्टिव में ये पेपर में आता है तो आप उसको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आपको जब English में आए तो English में आप उसके जस्ट helping verb और थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब से आइडेंटिफाई करेंगे कि ये past perfect tense का सेंटेंस है। तो ये इसके की पॉइंट्स हैं जो आपने याद रखने हैं। I hope कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और कमेंट करें प्लीज़। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी third and the last sub type of past indefinite tense को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।